नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नूज में मैं हूँ आपके साथ अभय विशाल किसान आंदोलन के बीच एंडी टीवी के पत्रकार रवीश कुमार के तरफ से एक बड़ी बात कही गई है रवीश कुमार ने कहा है कि बिहार के कृसी मंत्री अन्दाताओं को दलाल बता रहे हैं पर उनकी ही सरकार ने इन्हें दलाली के चंगूल में फसाया है रवीश कुमार ने मंगलवार को एक फेस्बुक पोस्ट के जड़िये यह बात कही है वरिश्ट पत्रकार रवीश कुमार ने लिखा है कि बिहार में मंडी खत्म हुई तो बिहार के किसान बरबाद हो गए रवीश कुमार ने अभी लिखा है कि किसानों के खाते में हर साल 6,000 रुपए भेज कर वोट लेने का दम इतना बढ़ गया है कि मंत्री को आंदोलन करने वाले किसान दलाल नजर आते हैं प्राइवेट कमपनियों के प्रती इतनी निश्ठा हो गई है कि जिस किसान का जुबानी जयकार करते थे उसी को दलाल कह रहे हैं गाली दे रहे हैं यह अभी ठीक है कि गाली सुनकर भी बिहार के किसान BGP को ही वोड देते हैं और आगे भी देंगे लेकिन यह भी सही है कि बिहार के किसान कंगाल हो गए हैं रवीश कुमार के इस पोस्ट के बाद लोगों ने भी जम कर कमेंट किये हैं हाला कि पत्रकार के इस पोस्ट पे कई लोगों ने पक्ष में तो कई लोगों ने भी पक्ष में कमेंट किये हैं सरोष सिंग नाम के एक यूजर ने लिखा है पूरा देश रसातल में जा चुका है किसान, मजदूर, बेरोज़गार सब परेशान है पर अफसोस है कि भक्त आपको गाली देने में अपनी शान समझ रहे है वहीं रमेश सिंग नाम के एक यूजर ने लिखा है मेरे तो समझ में नहीं आ रहा है कि सरकार से ही या फिर छोटी-छोटी राजनितिक पाटिया मोदी किसान के साथ छल कपट नहीं कर सकते है क्योंकि काट की हांडी एक बार चरती है बार बार नहीं अगर गलत करता है तो चार साल बाद कहा जाएगा इसलिए जल्दी में कोई फैसला नहीं लेना चाहिए रवीस्त कुमार के इस पोस्ट पर राजीव कुमार पांडे नाम की एक यूजर ने लिखा है कि बिहार में मंडी लालू राज से ही खत्म हो रही है मोदी भी किसानों को ज्यादा फायदा नहीं दे रहे है क्योंकि काला बाजारी और रखरकाओ पर कुछ ठोस काम अभी तक नहीं कर पाए लेकिन आप जैसे क्यमिनिस्ट पार्टियों ने तो किसान और मजदूर का खेल खेला कर बिहार में इस सच को भी मान लेते तो अच्छा होता अतुल भासकर ने लिखा है शायद आप सेखर गुपता को आधा दूरा ग्यान वाले बोल रहे हैं पर आप उनकी बातों को गलत तो साबित कीजिए दूसरी बात अगर बिहार के किसानों को दिक्कत थी तो आप लोग अब तक चुप क्यों थे सिर्फ धनी किसानों के लिए आपकी कलम और टीवी चलेगी जिन गरीब बिहार के किसानों के पास आवाज नहीं है उनकी लिए आप लोग आज तक क्यों नहीं बोलें आपको पता दे कि रवीष कुमार हमेशा सही सोसल मेडिया अपर अपने बातों को शेयर करते रहते हैं इस दोरान वो सरकार की कड़ी आलोजना करने से भी नहीं चूपते हैं अभी हाली में बिहार के क्रिसी मंत्री को लेकर उन्होंने जो बात लिखी है उस पर भी लोगों के रियेक्शन सामने आ रहे हैं अपने लंबे फेस्बूक पोस्ट में रवीष कुमार ने अभी लिखाया कि यह कहना कि मंडी खत्म होने से बिहार का किसान अमीर हुआ है एक एतिहासिक जूट है मंडी खत्म होने से उन ब्यापारियों के हाथ में लूट रहा है जो सस्ते अनाज खरीद कर बड़े ब्यापारियों को देते हैं तो आज के लिए बस इतना ही बिहार की हर छोटी बारी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रिये बिहारी ने उच धन्नवाद